आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है My English Pathshala चैनल पर। Welcome to my class.
Central idea of Dust of Snow and Fire and Ice. इस वीडियो में हम सेंट्रल आइडिया को रटकर नहीं बल्कि पोएम के ही कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जो आपको पढ़कर आसानी से समझ में आ ही जाते हैं उन्हीं से अपना सेंट्रल आइडिया लिखना सीखेंगे, वो भी एकदम सिंपल भाषा में, जिसे समझना और लिखना आपके लिए दोनों ही बहुत आसान होगा। यदि एक बार आप किसी क्वेश्चन को समझकर लिखना सीख जाते हो तो फिर आपके लिए किसी भी क्वेश्चन का आंसर देना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो चलिए without wasting the time start करते हैं अपना वीडियो। आपको पता है कि इस पोएम में बात हुई है हेमलॉक ट्री की, जिसके ऊपर एक क्रो बैठा हुआ था। वो क्रो उस पेड़ के ऊपर कुछ मूवमेंट करता है जिससे सम पार्टिकल ऑफ स्नो यानी बर्फ के कुछ कण पोएट के ऊपर गिर जाते हैं और पोएट का मूड चेंज हो जाता है और इसके कारण पोएट के दिन का कुछ हिस्सा बर्बाद होने से बच जाता है। इन शॉर्ट, नेचर की हीलिंग पावर से पोएट की उदासी खत्म हो जाती है और उसका दिन बर्बाद होने से बच जाता है। बस केवल इन्हीं पॉइंट्स को ध्यान में रखकर हम एक बहुत अच्छा सेंट्रल आइडिया लिखकर इस क्वेश्चन में फुल मार्क्स बहुत आराम से ला सकते हैं। Dust of snow, इसके पोएट हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट। आपको हर एक सेंट्रल आइडिया में पोएट का नाम भी लिखना चाहिए, इससे एग्जामिनर पर काफ़ी अच्छा प्रभाव पड़ता है। तो चलिए अब लिखना शुरू करते हैं। Dust of Snow is a very famous poem. Dust of Snow एक बहुत ही फेमस पोएम है। Robert Frost is the poet of this poem. इस पोएम को लिखा है रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने। In this poem poet tells about the healing power of nature. इस पोएम में कवि ने प्रकृति की हीलिंग पावर के बारे में बात की है। Poet was sad and he was standing under a hemlock tree. Poet उदास था और वो हेमलॉक ट्री के नीचे खड़ा हुआ था। A crow was sitting on that tree. एक कौवा उस पेड़ के ऊपर बैठा हुआ था। Suddenly crow moves and some particle of snow fell on the poet. अचानक वो कौवा थोड़ा सा हिलता है और बर्फ के कुछ कण पोएट के ऊपर गिर जाते हैं। After this his mood changes. इसके बाद पोएट का मूड चेंज हो जाता है। And this small thing saved some part of his day. और ये छोटी सी घटना पोएट के दिन का कुछ हिस्सा बर्बाद होने से बचा लेती है। यदि किसी स्टूडेंट को इस सेंट्रल आइडिया को और भी बेस्ट लिखना हो तो हम इस पोएम की कुछ लाइनों को इसमें लिख सकते हैं, यदि आपको याद हो तो। जैसे हम लिख सकते हैं, This has been very beautifully expressed in the poem. इस पोएम में ये बहुत ही सुंदर तरीके से पोएट ने बताया है। Has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had ruined. तो ये था हमारा कंप्लीट सेंट्रल आइडिया। और यदि आपको लाइंस नहीं भी याद हो तभी भी आप यहीं तक लिख सकते हैं। इतना लिखकर भी आपको काफ़ी अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। ये था हमारा सेंट्रल आइडिया। अब हम इसके बाद देखते हैं इसकी next poem Fire and Ice का सेंट्रल आइडिया।
पोएट रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने fire and ice poem में एंड ऑफ द वर्ल्ड यानी संसार के अंत की बात की है, जो या तो फायर से हो सकता है या आइस से हो सकता है, पर कवि के अनुसार दोनों ही संसार के अंत का कारण बन सकते हैं। फायर का मतलब यहाँ डिजायर है और आइस का मतलब यहाँ हेट है। केवल इन्हीं मेन पॉइंट्स को ध्यान में रखकर हम एक बहुत अच्छा सेंट्रल आइडिया लिख सकते हैं और इसकी भी स्टार्टिंग की टू लाइन हम Dust of Snow वाले सेंट्रल आइडिया की ही लिख सकते हैं, जिससे लिखना आपके लिए और भी आसान होगा। बस पोएम का नाम चेंज करना है। तो चलिए देखते हैं। Fire and Ice is a very famous poem. ये बहुत प्रसिद्ध पोएम है। Robert Frost is the poet of this poem. इसके पोएट हैं Robert Frost. In this poem poet tells about the end of the world. इस पोएम में कवि ने संसार के अंत की बात की है। Some people say this world will end in fire and some people says this world will end in ice. कुछ लोग कहते हैं संसार का अंत आग से होगा और कुछ लोग कहते हैं संसार का अंत आइस यानी बर्फ से होगा। Here fire stand for desire and ice stand for hate. यहाँ पर फायर का मतलब डिजायर है और आइस का मतलब हेट यानी नफरत है। To fulfil his desires man will destroy the natural resources. अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए मनुष्य प्राकृतिक संसाधनों को नष्ट कर देगा, तो इससे भी संसार का अंत हो सकता है। Due to hate terrorism will take place. नफरत के कारण आतंकवाद बढ़ेगा, तो इससे भी संसार का अंत हो सकता है। So according to poet both fire and ice can destroy the world. कवि के अनुसार ये दोनों ही संसार का अंत कर सकते हैं। तो ये थे हमारे इन दोनों पोएम के सेंट्रल आइडिया। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। इन सभी मेन पॉइंट्स को एक दो बार आप खुद से सोचिए और अपने आप से लिखने का प्रयास कीजिए। मुझे उम्मीद है कि आप आराम से इसको लिख पाएंगे, वो भी बिना रटे। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching the video and best of luck for your exam. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care.